नमस्कार अपनीज पोड़नेशन देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ वंदना केंद्री मंत्री मंदल में बड़ा बदलाव होने जा रहा है बीते कई दिनों से इस बात की संभावना जताई जा रही थी हलाकि अब वह संभावना पक्की हो चुकी है क्योंकि पांच जनिक के ट्विटर हैंडिल से ट्विट किया गया था हलाकि कुछी देर के बाद वह ट्विट को डिलीट कर दिया गया लेकिन इसी बीच बीजेपी के कई बड़े लीडर थे जिनकी नजर उस ट्विट पर पड़ी और तब से यह चर्चा का भी सह बना हुआ है कि 26 सितंबर से लेकर 28 सितंबर के बीच किसी भीदीन मंत्री मंदल का विस्तार हो सकता है आपको बताते चलें कि नरेंद्र मोधी के कैबिनेट में दो मंत्री को ड्रॉप किया गया था एक थे बीजेपी कोटे से रविशंकर प्रशाद और एक जद्यू कोटे से रसेपी सीन हाला कि अब रसेपी सीन को जद्यू से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है है नितिश कुमार निति शूमार ने साफ़तोर से आरूप लगाया था कि ये आरसीमी सीन बीज़ेपी के गोद में खेल रहे हैं बीज़ेपी के एजेंटस बने हुए हैं ऐसे में आरसीमीं सीन अब ज़दियू में नहीं है उन्हें निकाल दिया गया है ओप यह रिआ बहर से मंदल में मर्स कुछकों बात करें सवर्णों नरेंडर मोंदी के कफी करीब है और बात उठ रही है आरसीपी सीन को ले करके भी कि क्या आरसीपी सीन को भी बीजेपी कैबिनेट में जगह दे सकता है या फिर चिराग पासवान को कैबिनेट में जगह मिल सकता है क्योंकि जिस तरह से 2024 में लोग सभाचुना होने हैं भाजपा से अलग होकर बिहार में निति पीछड़ों को जगह दे सकता है क्योंकि आने वाले वक्त में जिस तरह से जाती समिकरण को लेकर राजनीती होती है ऐसे में अगर आती पीछड़ों और पीछड़ों की जगह कैबिनेट में दी जाएगी तो बीजेपी का कुनबा जो है और भी मजबूत होगा ऐसे में देख इद्रमोदी 29 सितंबर को जो है गुजरात जा रहे हैं जहां दर्शहारा में वो गुजरात में ही ठहरेंगे इससे पहले कैबिनेट का विस्तार हो जाना तैय है ऐसे में तमाम बीजेपी के जो बड़े लीडर है अब उनका जो है दिल्ली जाना तैय है और तमाम चीजों को को लेकर कयास लगा जा रहा है कि किसी भी दिन 26 सितंबर से लेकर ठाई से सितंबर के बीच मंतरी मंदल का विस्तार हो सकता है हाला कि कौन ऐसे पीछड़ा और अतिपीछों को जगह मिल सकता है तो आखिर वो कौन दो चेहरा है जिसको कैबनेट में सामिल किया जाएगा ये तो भविसे के गर्व में हैं हलाकि इसे जुड़ी जो भी अपडेट मिलेगी वो भी हम आप तक जोर साज़ा करेंगे अब तक कि हमारे चैनल को सब्स्राइब में के हैं तो कलीजे धन्यवाद